नमस्कार भाइयों, मैं आपका दोस्त mohit pareek और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel bikaner bird information. ये मेरा एक cocktail का पेड़ है जो कि हाथों में रोटी खा रहा है। इसे गेहूं की रोटी खाना काफ़ी ज़्यादा पसंद है और ये जो पेड़ है ये मेरे काफ़ी फ्रेंडली है और आप सब जानते हैं कि ये मेरे सेटअप पे फर्स्ट ब्रीडिंग कर रहा है। जब मैंने ये पेड़ परचेस किया था उस वक्त भी मैंने आपको अपडेट दी थी, जब इसने एक ले किए उस वक्त भी मैंने आपको अपडेट दी थी और जब इसके बच्चे निकले उस वक्त भी मैंने आपको अपडेट दी थी। इससे पहले जो मैंने video अपलोड किया था cocktail का, उसमें मैंने आपको breeding progress दिखाई थी। दो बच्चे निकले हुए थे और तीन एक थे, उसमें से एक एक खराब हो गया और अभी जो है इस cocktail पेयर के चार बच्चे हैं। तो आज मैं आपको cocktail की breeding progress दिखाऊंगा और साथ में ये भी बताने वाला हूं जब से मैंने ये cocktail का पेयर परचेज किया है, पेयर परचेज करके सेटअप पे लाने के बाद से अब तक बच्चे निकलने तक मैं इसकी किस तरीके से केयर कर रहा हूं। और इस cocktail पेयर की फर्स्ट ब्रीडिंग में मुझे काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिला है और इसी तरीके से हम उम्मीद करते हैं कि आगे भी हमें इससे भी अच्छा जो है रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो breeding progress देखना शुरू करते हैं। तो अब हम ब्रीडिंग बॉक्स के पास में आ चुके हैं और इस तरीके से मैंने जो है इसको खोलने का सिस्टम रख रखा है। इसका जो डोर है उसके ऊपर मैंने इस तरीके से ये क्लिप लगा रखी है और इस ब्रीडिंग बॉक्स में जो है ट्रे का सिस्टम मैंने रखा है। इस तरीके से ये ट्रे बाहर आती है और आप देख सकते हैं इसके अंदर चार बच्चे हैं और चार में से तीन की जो आंखें हैं वो रेड हैं, रेड आईज है तीन और एक ब्लैक आईज है। इसका मतलब हम अंदाजा लगा सकते हैं कि तीन जो बच्चे हैं वो क्रीमिनो है, यानी फीमेल के जैसे ही निकलेंगे क्रीम कलर के। और इसके अलावा जो एक बच्चा है ये मेरे हिसाब से ग्रे निकलना चाहिए। ज़्यादा जो चांस मुझे लग रहे हैं कि ये जो बच्चा है ये मेल जैसा निकलेगा, यानी ग्रे कलर का निकलेगा। हो सकता है कि थोड़ा बहुत बदलाव आए, लेकिन जो है वो ज़्यादा चांस ग्रे कलर के निकलने के हैं। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं ब्रीडिंग बॉक्स को खोलते ही जो है बच्चे आवाज़ करने लग गए और जो है बच्चों की ग्रोथ आप देखें काफ़ी अच्छी हो रही है। अब मैं आपको बताऊंगा कि मैं किस तरीके से जो है इस पेड़ की केयर करता हूं। आज के इस video को अगर आप पूरा देखते हैं तो आपको काफ़ी कुछ जानकारी मिलेगी और अगर आप भी कोई बर्ड लेके आते हैं तो आपको भी ये जानकारी मिलेगी कि आप उसकी किस तरीके से केयर करें ताकि आपके घर पे आने के बाद वो काफ़ी जल्दी ब्रीडिंग करें। और जिस तरीके से मुझे जो है cocktail के पेड़ ने रिजल्ट दिया है उससे भी अच्छा आपके बर्ड रिजल्ट दे। जब मैंने ये cocktail का पेड़ परचेज किया था उस वक्त इसकी जो फीमेल है वो अंडों पे बैठी थी। जिस सेटअप से मैंने ये पेड़ उठाया था वहाँ पे जो है ये फीमेल अंडों पे बैठी थी और अंडों से जो है मैंने इस पेड़ को हटाया था, ये मैंने आपको पहले भी बताया था। और मेरे सेटअप पे लाने के दूसरे दिन जो है इस फीमेल ने नीचे जो है ट्रे में एक एग दे दिया था। उसके बाद मैंने जो है उस एक को जो है एक बाउल के अंदर भी रखा था और ये फीमेल जो है एक दिन एक पे बैठी भी थी, तो वो भी मैंने एक वीडियो जो है अपलोड किया था। अगर आपने नहीं देखा तो वो आप वीडियो देख लें। उसके बाद जो है मैंने इसकी जो है अच्छी तरीके से केयर मैंने करनी शुरू कर दी। लाते ही मैंने इसे ब्रीडिंग बॉक्स या मटकी नहीं दी, मैंने 10 से 15 दिन वेट किया और उसके बाद जो है मैंने इसे ब्रीडिंग बॉक्स दिया। उसके बाद से मैंने इस पिंजरे को इस तरीके से इस जगह पर शिफ्ट कर दिया कि ये जो है पिंजरा बिल्कुल भी नहीं हिलता और जो बर्ड है उसे कोई भी जो है डिस्टर्ब नहीं करता। सिर्फ मैं आता हूँ बर्ड को दाना पानी देने के लिए, soft food देने के लिए। इसके अलावा इस पेड़ को मैंने ऐसी जगह पे रख रखा है कि इसे काफ़ी ज़्यादा प्राइवेसी मिलती है, क्योंकि जो cocktail बर्ड होते हैं उनकी आदत होती है कि जब भी हम अचानक से उनके पास जाते हैं तो वो अचानक से जो है उड़ने लगते हैं और इसे में काफ़ी बार इनके परों पर भी लग जाती है। इस कारण से मैं जब भी अपने cocktail के पास आता हूँ तो आने से पहले एक बार जो है cocktail को जो है आवाज़ लगा लेता हूँ। जो cocktail का मेल है इसे माइकल नाम दे रखा है मैंने, जिससे जो है ये समझ जाता है, मेरी आवाज़ जो है ये पहचान जाता है। जब भी मैं इसके पास आता हूँ उससे पहले मैं जब आवाज़ दे देता हूँ उसके बाद ये जो है डरता नहीं है। इस तरीके से आप भी अपने बर्ड को सेट करें। सबसे जो पहला पॉइंट होता है ब्रीडिंग लेने के लिए वो यही होता है कि आप अपने बर्ड के पिंजरे को सही तरीके से सेट करें। उसके बाद मेरा मानना है कि cocktail बर्ड को ब्रीडिंग बॉक्स ही देना चाहिए, क्योंकि मटकी में मेरा मानना है कि बच्चे ज़्यादा मरते हैं। इसका कारण ये होता है कि cocktail बर्ड जो है गर्मी में ज़्यादा अच्छी ब्रीडिंग करते हैं। ये मेरा एक पर्सनल एक्सपीरियंस है कि जो ब्रीडिंग बॉक्स होता है उसमें cocktail के बच्चे ज़्यादा नहीं मरते, लेकिन मटकी में जो cocktail के बच्चे हैं वो काफ़ी ज़्यादा मरते हैं। क्योंकि इसका कारण मैं ये समझता हूँ कि जो बुरादा होता है या काफ़ी भाई अगर मटकी में बुरादा नहीं भी डालते इससे मटकी ठंडी होती है और ठंड की वजह से वो बच्चे मर जाते हैं और जो ब्रीडिंग बॉक्स है वो जो है अंदर से गर्म रहते हैं, इस कारण से जो है बच्चे नहीं मरते। आपने काफ़ी बार नोट किया होगा अगर आपके पास cocktail है तो कि जब भी ठंडा मौसम होता है तो आपने देखा होगा कि जो cocktail का जो पैर है उसे ठंड लगने लगती है। ऐसे में मैंने काफ़ी बार नोट किया है कि जब भी जो है मौसम ठंडा होता है ऐसे में जो मेल फीमेल है वो कांपने लगते हैं, यानी उनके जो पर है वो कंपन करने लगते हैं। इससे हमें अंदाजा होता है कि ये जो पेड़ है इसे ठंड लग रही है। ऐसे में जिस जगह मैंने cocktail के पेड़ को रख रखा है यहाँ पे जो है थोड़ी सी गर्मी रहती है, ठंड नहीं रहती। और जहाँ पर भी आप अपने बर्ड को रखे वहाँ पे जो है क्रॉस वेंटिलेशन होना चाहिए हवा का। ऐसा नहीं है कि आप ऐसी जगह पे बर्ड को रख रहे हैं जहाँ पे हवा नहीं आ रही है, तो इसी में जो है बच्चे मर सकते हैं, अंडे भी खराब हो सकते हैं। इसी में मेरा मानना है कि ये जो जगह है ये जो है cocktail के लिए सबसे परफेक्ट जगह है ब्रीडिंग के लिए। तो सबसे पहले तो मैंने ये पेड़ लेने के बाद में इस पेड़ को अच्छी तरीके से सेट किया और मैं जो है अपने cocktail को कभी भी डिस्टर्ब नहीं करता हूँ। उसके बाद मैं अपने cocktail बर्ड को अच्छे soft food देता हूँ, अच्छा सीड मिक्स देता हूँ।
इसके अलावा मैंने cocktail के पिंजरे के अंदर सेंधा नमक रख रखा है, सेंधे नमक का पत्थर, जो कि आप देख सकते हैं मेल जो है वो सेंधे नमक को खा रहा है। इसे में क्या होता है, जब भी बच्चे निकले हुए होते हैं तो बर्ड जो है soft food या जो है वो सीड मिक्स खाने के बाद में पानी पीता है और उसके बाद में जो है वो नमक खाता है। तो ऐसे में जो है क्या होता है कि इनका जो डाइजेशन सिस्टम सही रहता है। मैंने जो है वो कैल्शियम ब्लॉक भी लगा रखा है, आप देख सकते हैं जो है वो मेल कैल्शियम ब्लॉक खा रहा है। उसके बाद में बात करते हैं कि मैं इन्हें जो है वो खाने में क्या देता हूँ। तो इस टॉपिक पर मैंने video बना रखा है कि मैं अपने सभी बर्ड को कौन सा सीड मिक्स देता हूँ, कौन से दाने देता हूँ और कौन सा soft food देता हूँ। तो दोनों video की जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, एंड स्क्रीन में और आई बटन में भी दे दूंगा, तो आप वो video ज़रूर देखें। हमेशा बर्ड से ब्रीडिंग लेने के लिए उन्हें अच्छी डाइट देना काफ़ी ज़रूरी है। जब तक हम अपने बर्ड को अच्छी डाइट नहीं देंगे तब तक हमारे बर्ड जो है अच्छी ब्रीडिंग नहीं करेंगे। और अगर अब की बात की जाए कि बच्चे निकलने के बाद मैं अपने cocktail बर्ड को किस तरीके से soft food देता हूँ, मैं अपने cocktail बर्ड को दिन में तीन बार soft food देता हूँ, क्योंकि cocktail को जो है बच्चे निकलने के बाद में soft food देना काफ़ी ज़रूरी होता है। और cocktail के सीड मिक्स में जब से बच्चे निकले हैं मैंने जो है सूरजमुखी के बीज और कुसुम के बीज जो है हटा दिए हैं। काफ़ी बार जो है बच्चों के मरने का कारण ये भी हो सकता है कि जो बड़े टाइप के सीड होते हैं उनसे भी जो है बच्चे मर सकते हैं। तो आज के इस video में बस इतना ही। आपको आज का ये video कैसा लगा, मेरे द्वारा दी गई इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी, ये आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको मेरे द्वारा बनाए गए video अच्छे लगते हैं तो video को लाइक तो करना ही है, साथ में अगर आप इस चैनल के सदस्य बनना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप इस फैमिली के सदस्य बने और जब भी मैं कोई नया video अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल फ़ोन तक आए और आप उस video को सबसे पहले देख सकें।